Kya hum khud se app bana sakte hain? और अगर हम खुद से app बनाना सीख भी लेते हैं तो हम कितने समय में एक app को बना पाएंगे या फिर हम कितने समय में सीख पाएंगे app बनाना? ये क्वेश्चन बड़ा ही इंटरेस्टिंग है और आपके मन में भी आता होगा जब आप application वर्ल्ड में आते होंगे, जब आप 10-15 डेवलपर से बात करते होंगे, आप अपने application को जब रियल वर्ल्ड में लाना चाहते हैं और आपको coding नहीं आती है तो आप बहुत सारे डेवलपर से बात करते हैं, उनसे राय लेते हैं, सजेशन लेते हैं कि भाई मुझे ये app बनाना है, इसमें कितना खर्चा आएगा, आ, मेरा ये आइडिया है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जब आप application वर्ल्ड में आते हो तो, जिसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल ये भी आपके मन में आता होगा, यार मैं इतने लोगों के पास जा रहा हूँ, इससे बढ़िया मैं खुद से ही app क्यों नहीं बना ले रहा हूँ। देखो क्या होता है ना, होता है कुछ कुछ बहुत ऐसे वर्क हैं जो इजी होते हैं, जैसे मान के चलो पेंट करना, घर को पेंट करना, तो अगर आपको पेंटर नहीं मिल रहा है तो पॉसिबिलिटी है कि भाई घर को पेंट करना आप खुद से भी कर सकते हो, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि coding करना हार्ड है, समझो मेरी बात को। मेरे एग्जाम्पल बहुत ही इंटरेस्टिंग है। कुछ कुछ वर्क होते हैं जो बहुत ईजी रहते हैं, कुछ कुछ वर्क होते हैं जो थोड़े हार्ड होते हैं, ठीक है। लेकिन application बनाने में अगर आपको मैं बोलूँ तो यस, बिल्कुल आप app बना सकते हो, बस आपको coding सीखनी है, coding आपको आना चाहिए। Don't worry, मैं ये वीडियो coding के ऊपर नहीं बना रहा हूँ, पर इंटरेस्टिंग वीडियो है ये। Coding आपको सीखनी है। जब ये मैंने बोला coding आपको सीखनी है, पॉसिबिलिटी है कि बहुत लोगों ने ट्राई किया होगा कभी coding वर्ड सुनते ही अब उनको टेंशन आ जाता होगा कि यार coding सीखनी है मतलब बहुत बड़ा रॉकेट साइंस होगा, पता नहीं कितना दिमाग लगाना पड़ेगा, है ना, बहुत सारी चीज़ें आती होंगी आपके दिमाग में। <clears throat> लेकिन मैं आपको दोस्तों बता दूं, coding बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। जब आप उसको डीपली सीखोगे ना तब आपको पता चलेगा कि ये कितना फ़न है, कितना मज़ा आ रहा है। बाकी सारे वर्क से ज़्यादा इंटरेस्टिंग तो ये है, क्योंकि हमें यहाँ पर सोचना पड़ रहा है। बाकी सारे काम में हम बिना सोचे समझे कुछ भी कर लेते हैं। पेंट करना होगा तो कितना सोचोगे आप, कलर डिसाइड कर लोगे और आप उसे पेंट कर दोगे अपने घर का जो भी आपका होगा, एक्स वाई जेड, जहाँ भी आपको पेंट करना होगा। लेकिन coding में जब आपको ये सोचना है कि भाई मुझे इस फंक्शन या फिर इस बटन पे क्लिक होने के बाद ये फंक्शन या फिर ये एक्टिविटी ओपन होनी चाहिए, ये वर्क होना चाहिए, उस टाइम आपको सोचना पड़ता है कि ये होगा कैसे, ठीक है। तो coding बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है सीखने के लिए भी, प्रैक्टिकली भी, और सीखने के बाद आपको एक अंदर से जो एक स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन वाली फीलिंग आती है कि भाई हाँ मैं कुछ तो कर रहा हूँ, वो एक नेक्स्ट लेवल की होती है, ठीक है। तो यस, application आप बना सकते हो, ठीक है। <clears throat> Application आप बना सकते हो, तो coding कितने दिन में सीखोगे आप, और क्या application बनाने के लिए ज़रूरी है coding सीखना? मैं बोलूँगा यस, बिल्कुल ज़रूरी है। देखो बेसिक तो सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है coding का। मार्केट में ऐसे बहुत सारे जैसे वाइट हैट जूनियर पे आपको सिखाते थे ना coding, यहाँ से उठा के यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करो, यहाँ से उठा के वहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करो, है ना। और भी बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपना खुद का application बना सकते हो। लेकिन मैं वो ड्रैग एंड ड्रॉप वाले एप्लीकेशंस की बात नहीं कर रहा हूँ। वो इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो स्केलेबल नहीं रहते हैं, वैसे application आप मार्केट में लॉन्च नहीं कर सकते हैं, टाइम वेस्ट होता है पूरा, ठीक है। मैं सच बताऊँ तो, तो आपको coding सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और coding आप कौन सा आ, मतलब कौन से लैंग्वेज में सीखोगे, अच्छा कौन से लैंग्वेज में सीखोगे इसके ऊपर मेरा एक और वीडियो है, वो आप ज़रूर वॉच करना।
लेकिन coding sikhne में आपको कितना समय लगेगा ये मैं आपको बता देता हूँ। आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर लो, आपको सीखना कौन सा है, बैक एंड सीखना चाहते हो, फ्रंट एंड। अब तो बहुत लोग back end, front end, U I, U X, इसमें ही बहुत ज़्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। बैक एंड मान लो सर्वर साइड, फ्रंट एंड मान लो आपका क्लाइंट साइड। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एक आपको यूज़र ऐप दिया, हम बोलते हैं ना जब हम application डिलीवर करते हैं तो हम बोलते हैं एक यूज़र ऐप होगा, एक एडमिन पैनल होगा। तो एडमिन पैनल जिसे आप हैंडल कर रहे हो, वैसे जो बैक एंड लैंग्वेज होती है वो सर्वर पे स्टोर्ड होती है, ठीक है, सर्वर साइड लैंग्वेज होती है। यूज़र application जो यूज़र को दिखता है तो वो क्लाइंट साइड उसे बोला जाता है। You I and you x यानी कि पूरा उसका डिज़ाइन, एक यूज़र एक्सपीरियंस कैसा होना चाहिए, ये बस, इसमें ज़्यादा कुछ कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको, आप सेलेक्ट कर लो, आपको फ्रंट एंड बैक एंड क्या सीखना है या आपको दोनों सीखना है। अगर तो आपको दोनों सीखना है तो बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। अगर आपको एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सेलेक्ट कर ले रहे हो तो तीन से छः महीने में, छः महीना नहीं, तीन महीने में आप एटलीस्ट बेसिक बहुत अच्छा सीख जाओगे, मन लगा के सीखोगे तो। और वो सीखने के बाद अगर आप अपना खुद का एक ऐप बनाना चाहो, मान लो आपने फ्लटर सीख लिया, फ्लटर सीखने के बाद कितने दिन में आप अपना application बनाना स्टार्ट कर दोगे? फ्लटर सीखने के बाद बैकएंड की, बैकएंड लैंग्वेज सीखने की जरूरत नहीं, क्योंकि बैकएंड लैंग्वेज के लिए आप फायरबेस यूज़ कर सकते हो एज अ बैकएंड, फायरबेस को एज अ बैकएंड यूज़ किया जा सकता है, स्केलेबल ऐप के लिए भी यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। तो अगर आप एक फ्लटर सीखते हो तो तीन से छः महीने इनफ है, ठीक है। फ्लटर सीखने के बाद आप बैकएंड के लिए फायरबेस यूज़ करो, फिर आप अपना जो आपके आइडियाज़ हैं उनको रियल वर्ल्ड में डालो और सच में बहुत इंटरेस्टिंग application आप बना के दे पाओगे। देखो क्या है ना, आइडिया बहुत अच्छे अच्छे हैं हमारे पास, बहुत इंटरेस्टिंग आइडिया है, ठीक है, लेकिन हमको coding नहीं आती है और हमारे पास पैसा नहीं है जिसकी वजह से, मतलब जो हम डेवलपर को दे सके उतना फाइनेंस है नहीं हमारे पास, जिसकी वजह से हम अपने आइडिया को दबा के रखते हैं, ठीक है। तो वैसा नहीं करना है, इससे बढ़िया सीख के बना लेते हैं ना, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। क्यों नहीं सीखे यार, बहुत ज़्यादा टफ तो है नहीं, ईजी है। बस ये एक मिथ है कि coding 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 पता नहीं क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है, ये क्या होता है, होता है, बहुत मिथ है ये सब कुछ, ठीक है। आपको जस्ट फोकस रहना है कि मुझे सीखना है एंड मुझे application को रियल वर्ल्ड में डालना है। एक बार आप सीख जाओगे ना, और देखो क्या होता है ना, दो चीज़ और भी होती है सीखने के बाद ना, बहुत लोग या तो फ्रीलांसिंग करते हैं या तो वो अपने application को नहीं बनाएंगे, दूसरों के लिए काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो ऐसा नहीं करना सीखने के बाद, क्योंकि आप सीख रहे हो, आपका फोकस है, आप खुद का application बनाना चाहते हो, वो सोच के सीखो, ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है। क्योंकि सीखने के बाद आपके पास ऑफर इतने सारे रहते हैं कि भाई आप हमारा बना दो application, ये वो, पैसा कमाने के बहुत सारे वेज खुल जाते हैं। तो ये कंप्लीट वे है एक application को बनाने के लिए। आपको coding सीखने में तीन से चार महीना लगेगा या छः महीना, और अपने application को रियल, रियल वर्ल्ड में लॉन्च करने के लिए आपको और एक दो महीना लगेगा। तो टोटल आप आठ महीने मान के चलो आपका खुद का application रेडी मार्केट में, ठीक है, विद बैकएंड मैं बात कर रहा हूँ। I hope आपको ये वीडियो जो मैंने coding के बारे में बताया और आपको एक application आप खुद से बनाते हो तो कितना समय लगेगा, ये अगर आप समझ गए हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और वो आपके दोस्त जो कंफ्यूज हैं अभी भी coding को लेके, उनको आप मेरा ये वीडियो शेयर ज़रूर कर सकते हो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।